नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आजकल तो बहुत से ट्रक मेकर हैं, टाटा, अशोक लेलैंड के बाद महिंद्रा एंड महिंद्रा, आयशर वोल्वो है, उसके बाद आपकी डैमलर है, बहुत सी गाड़ी कंपनियां हैं जो आज ट्रक बना रही हैं। लेकिन 20 साल पहले हालात दूसरे थे। 20 साल पहले कोई सोच भी नहीं सकता था कि हेवी कमर्शियल व्हीकल के फील्ड में हम भी आए काम करें, क्योंकि इनमें दो ही कंपनियों का दबदबा दबदबा था, टाटा मोटर और अशोक लेलैंड का। तो फिर दोस्तों एक शख्स थे anirudh bhuwalka जी, इन्होंने सोचा कि चलो भाई मैं इस फील्ड में कुछ काम करके दिखाऊं। 2002 में इन्होंने AMW की नींव रखी, asian motor works की। दोस्तों इस कंपनी का जो प्लांट था वो भुज में था, गुजरात के भुज में, और हेडक्वार्टर इसका था मुंबई में। और ये प्लांट दोस्तों 20 लाख स्क्वायर मीटर का प्लांट था और इसकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी थी वो लगभग पचास हज़ार ट्रक जो सालाना थी। तो बहुत अच्छा प्लांट था ये, एक आप समझ लीजिए असेंबली प्लांट था। इनका जो स्कीम अच्छी थी, ये क्या करते थे, बाहर से पार्ट्स मंगवाते थे दूसरी कंपनियों से। इनका अपने पार्ट्स बहुत कम थे, जो बड़े जितने भी पार्ट्स है, इंजन है, गियर है, ये सब जितना भी पार्ट्स था, डिफेंशियल वगैरह है, सारा केबिन है, ये सब बाहर से आता। केबिन इनका चाइना से बन के आता था। गियर बॉक्स ये जेड एफ का लगाते थे और इंजन जो है ये कमिंस का लगाते, जो टाटा के ट्रकों में लगाता। तो ये इनका बहुत इन्होंने अच्छी स्कीम के तहत ये काम स्टार्ट किया था, क्योंकि कोई भी कंपनी उसको अपना नेटवर्क बड़ा करने में बहुत समय और पैसा लगता है। तो इन्होंने ये समय और पैसा दोनों बचाया। इन्होंने क्या किया, ये जो ट्रकों में जो भी पार्ट्स लगते थे वो ज़्यादातर 90% पार्ट्स ऐसे थे जो अपना टाटा या अशोक लेलैंड के ट्रकों में जो लग जाते थे। तो ये इनकी स्कीम अच्छी रही, इनके ट्रक चल निकले, काफ़ी लंबी रेंज थी इनकी, 16 टन से लेके उनचास टन तक वाले ट्रक ये बनाते थे। और ये एक्सपोर्ट भी करते थे अपने जो भी भारत के पड़ोसी देश है, जैसे नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है, इन देशों में इनके ट्रक एक्सपोर्ट होते थे। और दोस्तों बहुत बढ़िया बेहतरीन ट्रक बनाते थे। और सबसे पहले जो इन्होंने ही अपना ये फैसिलिटी दी, जो ट्रकों में केबिन में एसी की फैसिलिटी दी, म्यूज़िक सिस्टम की फैसिलिटी दी। उसके बाद में जो हाइड्रोलिक टिल्ट केबिन था, पहली बार इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया इंडिया में। तो बहुत अच्छे अच्छे जो काम इन्होंने किए थे। और इनका जो मार्केट शेयर था लगभग डेढ़ परसेंट था ट्रक हेवी कमर्शियल की बिक्री में। और इनका जो टिप्पर का जो था मामला, टिप्पर के मामले में ये बहुत आगे थे। टिप्पर के मामले में ऐसा था कि ये 25% इनका मार्केट शेयर था और टाटा और अशोक लेलैंड से ज़्यादा लोग इनको तरजीह देने लगे थे। पर दोस्तों क्या हुआ ऐसा कि इतनी अच्छी कंपनी, इतने बेहतरीन काम करने वाली, इतने बेहतरीन ट्रक बनाने वाली कंपनी भी बंद हो गई। चलिए इसी को आज हम देखते हैं, मैं उनकी आपको स्टोरी बताने की कोशिश करता हूँ।
दोस्तों, एक तो ये कंपनी फंड की समस्या से जूझ रही थी, काफ़ी बैंकों पर इनका बकाया हो गया था। आईडीबीआई और पंजाब नेशनल बैंक का तो लगभग 1800 करोड़ रुपए की देनदारी इनकी बन गई थी। ऊपर से जो 2012 में एक सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया था जिसके तहत जो माइनिंग थी उड़ीसा में, कर्नाटका में, गोवा में, इन स्टेट में जो थी माइनिंग बंद हो गई। माइनिंग बंद होने के कारण माइनिंग में ही तो इनके सारे ज़्यादा कस्टमर माइनिंग वाले थे, टिप्पर ही इनके ज़्यादा बिकते थे। और जो दूसरी गाड़ियाँ थी इनकी हॉलक ट्रक थे, वो क्या था, मुझे ऐसा लगता है वो ट्रक इनके बहुत ज़्यादा मजबूत और भारी होने के कारण जो लोगों ने उनमें इंटरेस्ट कम दिखाया, इन्होंने भी ज़्यादा टिप्पर पर ही ध्यान दिया। और टिप्पर बंद होने के कारण, फंड की कमी होने के कारण, फंड की तो इतनी कमी हो गई थी कि ये सप्लाई नहीं कर पा रहे थे अपनी गाड़ियाँ। और डीलरों के यहाँ तीन तीन चार चार महीने की जो थी वेटिंग लिस्ट चल रही थी। और डीलरों का तो ऐसा हाल हो गया था, उनका कहना कि भाई हमें तो जो इस कंपनी के जो ट्रक बने हुए हैं उन्हीं की जो सर्विसिंग करके जो मेंटेनेंस का जो पैसे मिल रहे हैं उसी से हमारा गुजारा चल रहा है, ट्रक आ नहीं रहे हैं और बुरा हाल हो गया था। फिर एक कंपनी है अपना कमाज नाम की, अपना रशिया की ट्रक मेकर है सबसे बड़ी, उसने फिर इसमें दिलचस्पी दिखाई, इन्होंने उसको मनाया 51% अपना जो शेयर उनको देने के लिए। पर पता नहीं क्या हुआ, कुछ दिन बाद फिर कमाज ने भी हाथ खड़े कर दिए और फिर कंपनी को बंद करना पड़ा। और अनिरुद्ध जी ने बहुत कोशिश की कि कंपनी किसी तरह सरवाइव कर जाए, लेकिन ऐसा वो कर नहीं पाए। एक बेहतरीन ट्रक बनाने वाले, अच्छे ट्रक बनाने वाली कंपनी, इन्होंने तो एक इटली की कंपनी से भी 2017 में समझौता किया था और भी ज़्यादा बेहतरीन क्वालिटी के जो ट्रकों के लिए केबिन है, जो ड्राइवरों के लिए बहुत ज़्यादा आरामदायक हों, उनको पेशकश करने की कोशिश की थी। लेकिन दोस्तों सभी कोशिशों के बावजूद ये अपनी कंपनी को बचा नहीं पाए और इनको अपनी कंपनी बंद करनी पड़ी। तो दोस्तों आपको इनकी स्टोरी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। दोस्तों जुड़े रहिएगा मेरे साथ, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।